जैस्री किष्ण, ओम ग्राम ग्रीम ग्रोम सहे गुरुबे नमा, ओम ब्रम ब्रस्पते नमा, ओम एम क्लीम ब्रस्पते नमा स्वागत है आप सभी का मेरे हैचस वारद्वा यूटूब चैनल पर आज मैं आपको छे राशियों की जानकारी दे रहा हूँ ब्रस्पत देव का राशी परवर्तन, छे राशी वालों के लिए बहुत ही सो रहने वाला है दोस्तों 29 जून से, 29 जून की सुबह से ही ब्रस्पत देव राशी परवर्तन करने जा रहे हैं अभी फिलाल में ब्रस्पत मकर राजमिया ने अपनी नीच की राशी में गोचर कर रहे हैं सनी के साथ में और जैसे ही यह है अपनी स्वेराशी में प्रवेश करेंगे उस समय से पहुत बड़ा परवर्तन आएगा जो परेशान यह संसार प्याइए हूई है वह बी दीरे दीरे रेकर भी हो जाएने तो अपने कावो में आना शूरू हो जाएंगी और राशी परवर्तन में होगा जिससे कई राशीों का भाग यो दै हुगा दोस्तों भगवान की आज्या से नवग्रा देखता सभी अपना-पना दायत तुनिवाते हैं शूरदेव अपना दायत तुनिवाते हैं, चंद्रम अपना दायत तुनिवाते हैं मंगल देव अपना दायत तुनिवाते हैं, सभी का अपना-पना करत अब्या है जैसे मान लेजिए घर में नो बंदे हैं एक मुक्या है अब उसने प्रतेग बंदे का कारे सुप दिया है कि तुम्हें ये कारे करना है तुम्हें घर का ध्यान रखना है तुम्हें भार का ध्यान रखना है यानि सब अपना अपना दायत तो निवाते ही, वो मुखिया देखता है कि कौन सा अपना दायत तो सही निवारा है, किसी का सुवाब तेज होता है, किसी का चंचल सुवाब होता है, किसी का सांत सुवाब होता है, सभी की जो सुवाब होता है, प्रकत्य होती है वो एक जैसी यही प्रकार। नवग्र देपताओं का भी यही प्रवाव होता है। मंगल देव तेज़ प्रगति के हुआ। वहीं पर चंद्रमा स्वम् प्रगति के है। वृष्पत देव सभी देपताओं के और रिस्यों के गुरु माने जाते हुआ। ये सौम प्रगति के ग्रहें, इनका जो प्रियरंग है हुआ है पीला है, और ब्रस्पत देव जिस घर में बैठ जाते हैं, जिसके उपर भी द्रश्टी डालते हैं, उसका संसार बदल जाता, यानि उसके लिए बहुत ही सुवसंकेत होते हैं, ये सिक्या प्रदान करते हैं, ये वैभव प्रदान करते हैं, ये समय का ज्ञान कराते हैं, ब्रस्पत देव की किरपाद जिसके उपर हो, वह इनसान अपने आपी तर्क पितर करने में बुद्धी का सर्व श्टेस्ट ग्याता हो जाता है, यानि उसके अंदर स्वत्व ज्ञान की प्राप्ति हो जाती है वो ऐसे ऐसे निर्णाय करता है जिससे अपना भी भला हो दूसरों का भी भला हो समय के अमसार चलने वाला बंदा हो जाता है दन की प्राप्ति होती है संतान की प्राप्ति होती है ब्रैस्वत देव की किरपा जिसके उपर हो पुत्र की प्राप्ति होती है तनकी प्राप्ति होते हैं ऐसे ही छे रासियों के उपर इनकी द्रिष्टी जाने वाली है सबसे पहले बात करते हैं इनकी जो द्रिष्टी पड़ेगी वो पड़ेगी सिंग्रासि पर सिंग्रासि वालों को नोकरी, बिजिनिस, एजुकेशन, हेल्थ हर प्रकार का सुख प्राप्त होगा बिद्या की प्राप्त होगी जो बिद्यारती है उनको बिद्या की प्राप्त होगी जो नोकरी की तलास में उनको नोकरी की प्राप्त होगी लेकिने एक चीज का ध्यान रखना है जुलाइस लेकि सितमर तक मिक्स परवाप रहेगा और सितमर से लेकर के 20 नममर तक बहुत ही सुब्ब परवाप रहेगा 20 नममर के बाद में फिर गुरू का राशी परवर्थन होगा तो जुलाई से लेकर के बीश नममर तक ये छे रासी वालों का बहुत अच्छा बागी चलने वाला है तो सिंग रासी वालों को बहुत अच्छे सुवसंगेत मिलेंगे अचानक लाप प्राप्त होगा और ऐसा से कार उसे दोंगे आपको उमीद भी न होगी शूर देव के आरादना करें बेश्मितवार को पीली चीज का दान करें दूसरी जो रासी है मेश रासी शूर चंद्र मंगल ये ब्रस्पत देव के मित्र ग्रहने तो मेश रासी जो मंगल की रासी है और इसका बागी परवर्तन होगा बहुत अच्छा बाग रेने बाला है इनको भी हर प्रकार का बेवब और शुक प्राप्त होगा रुके हुए कार संपन होंगे गया हुआ पेंसा बापस आएगा अगर आप किसी चीज में पेंसा लगा रहा है तो उसमें तरक्की मिलेगी यानि हर प्रकार का जो है लाव प्राफ्त होगा लामन ते कुंग आप हनवान जी की और विश्पित देव की पूजा करते रहें बीरवार के दिन गुड़ का दान करें पहुत सोब रहेगा आपके लिए तीसरी जो रासी है वह स्वयम की धनुरासी जिसमें ये प्रिवेश करने बाले बहुत ही अच्छा और सोब आग रहने बाला है क्योंकि स्वयम की रासी है स्वयरासी है और मूलत्रकुन रासी भी है तो इनको बहुत बड़ा लाम मिलेगा ब्रिश्पित बार के दिन आप हल्दी का दान करें नाते समय ये च्छेवरासी वाले अपने पानी में थूड़ी सी हल्दी डाल करके नाय बीरवाल बहुत बड़ा लाम मिलेगा पुत्र धन की प्राप्ति होगी भार जाने की योग प्राप्त होंगे और भार के लोगों के द्वारा आपको लाब भी प्राप्त होगा चोती जो रासी है वह है मीन रासी जैसा धनुरासी का भाग उसी प्रकार से मीन रासी का भाग और मीन रासी के उपर इनकी द्रश्टी रहेगी और मीन रासी के अंदर मंगल का गोचर भी शुरू हो चुका है तो मिन रासी वालों को अपना भूमी जाजाद आदी का सुख भी प्राप्त होगा, मकान आदी का, अब तक आप क्रायन पे थे या कैसे भी थे, अब आपका अपना खुद का घर बनने का योग है, विशुदवार की पूजा करते रहें, और पीला बस्तर कोई साथ में रखें और भीरवार को केले का दान करें, गरीब बच्चों में, आपको लाप्राप्त होगा, अगली जो रासी है, वह है, व्रेश्चिक रासी, व्रेश्चिक रासी वालों को बहुत बड़ा लाप मिलने वाला है, और व्रेश्चिक रासी वालों को भी हर प्रकार के सुक प्राप पूजा करें और बिर्श्पित बार को चने का दान करें मोने हुए चने लें और बीरवार भगवान विश्णू का भोग लगा करके और आप यह प्रसाद बांटें ब्रिश्चिक रासी बहुत सुभ रहने वाला हैं उपर से मंगल भी आपके लिए सुभ है अगली जो रासी है करक रासी जिस पर बिरश्पत देव की उच्ची द्रश्टी पढ़ने वाली है और बड़े-बड़े कार इसे दोंगे इनके पुत्त्र प्राप्त होगा धन प्राप्त होगा पिता का सहयोग प्राप्त होगा हर प्रकार का सुको और बेवव आपको प्राप्त होने वाला है सिवजी की पूजा करते रहें बहुत जरूरी आपके लिए भगवान सिवजी की पूजा ये छह रासी थी अब मैं आपको तीन रासी सम बता रहा हूँ जिन पर सम प्रभाव रएगा इनका न जादा असू न जादा सौ कुम रासी बहुत वड़िया और सम प्रभाव रहने बाला है कुम रासी वाले ब्रिस्वे देव की पूजा करें और सनी देव की पूजा करते रहें अगली जो रासी है वह है कन्या रासी कन्या रासी पर सम प्रबाब रहने वाला है और यहां तक है अच्छा ही प्रवाब रहने वाला है कन्या रासी वालों के भी कारें सिद्ध होंगी ब्रसव रासी बहुत बड़ी प्रवाब रहेगा प्रतिक कार में आपको स्वयूग प्राप्त होगा तो यह थी रासियां जिन पर ब्रस्पति की सुभदिष्टी पढ़ने वाली है अलग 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 रासी का भागी परवर्तन करते हैं कुछ रासी ऐसी हैं जिनका मंगल भागी परवर्तन कर रहे हैं तो उसका जानकारी में अगले वीडियो में आपको दूँगा तो मुझे उम्मीद है आपको यह जानकारी अच्छी लग जोगी तो वीडियो को लाइक शेर जरू करें और जो मैंने दान बताएं आपको पूजा बताएं आप उनको करते रहें आने वाला समय आपके लिए सुभ हो अच्छा हो और मंगल का रखो आप गरीबों की सायता करें स्वास्त का ध्यान रखें और ब्रस्पत देव की पूजा करते रहें जितनी ब्रस्पत देव की पूजा करेंगे उतना ही आपको लाव प्राप्त होगा भगवान विश्ण की पूजा करते रहें ओम ग्राम ग्रिम ग्रूम सहे गुरुवे नमा झाल